तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और ये जो dantewada में जो वैकेंसी निकली हुई थी, आ, ये देखिए, ये वाली कार्यालय कलेक्टर जिला दक्षिण बनते दक्षिण बस्तर dantewada. तो इसमें जो ये फॉर्म है इसको हम लोग हम अभी जो है फिल करने वाले हैं आपके लिए, तो बने रहिए चैनल में। दूसरी बात मैं आपसे कहूँगा कि जल्दीबाजी मत कीजिए। मैं भी देखिए कम से कम दो तीन घंटा इसको देखने के बाद ही ये बना रहा हूँ, तो जल्दीबाजी मत कीजिए और वीडियो को भी पूरा देखिए किसी प्रकार से, क्योंकि फिर बाद में ये ऐसा है वैसा है करके तो एक बार फॉर्म सबमिट होने के बाद ना फिर कुछ सुधार का ऑप्शन नहीं है। और दूसरा बात ऐसा है कि उधर वो लोग बैठे हैं अपने लोग को तारने के लिए, तो वो लोग आवेदन को स्क्रूटनी करने में या छांटने में या निरस्त करने में ज़रा से भी देर नहीं करेंगे। तो ठीक है, आप लोग सावधानी से फॉर्म भरिए। और चलिए हम शुरू करते हैं। ये एक एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर फॉर्म जो है डाल रहा हूँ। देखो यहाँ पर क्या है, सत्यापित नवीनतम पासपोर्ट साइज स्वप्रमाणित फोटो चस्पा करें, ठीक है ना। तो ये होता है स्वप्रमाणित, ठीक है ना। आपको फोटो के बगल में आ, sign करना होता है, ठीक है, ठीक है। और यदि आप और कुछ बेटर करना चाहते हैं तो आप अगर लिखना चाहें, वैसे इसमें दिया नहीं है लेकिन फिर भी बाई the यदि आप लिखना चाहें ना तो ये लिख सकते हैं, जैसे कि है ना आठ जून या नौ जून 2023, इस प्रकार से आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। लेकिन ये इसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि यहाँ जो है स्पष्ट रूप से दिया है। तो आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, आवेदित पद का नाम तो मैं ये भृत्य के लिए भर रहा हूँ, वर्ग है अन्य पिछड़ा वर्ग, लिंग है पुरुष, ठीक है। तो प्रति कलेक्टर वित्त जिला दक्षिण बस्तर dantewada. विषय लिखिए यहाँ पर विज्ञापन क्रमांक छत्तीस तेरह दिनांक आठ जून 2023 जो है, जो कि किसका क्रमांक है ये ये देखिए ये क्रमांक है छत्तीस तेरह आठ जून 2023, ये लिखिए। आवेदक का पूरा नाम हिंदी और अंग्रेजी में लिखिए, पिता का नाम हिंदी अंग्रेजी में, जन्मतिथि अंकों में और फिर शब्दों में इसको लिखना है। फिर एक जनवरी 2023 की स्थिति में आयु निकालना है। याद रखें ना, इसमें गलती मत कीजिएगा क्योंकि कई जने आज के डेट में निकाल देते हैं एक जून 2023 में, तो ये फिर गड़बड़ हो जाएगा और ऐसा माना जाएगा आवेदन में आपने गलत जानकारियाँ फीड की है। पत्र व्यवहार का पूर्ण पता लिखिए, यहाँ पर पिन है, यहाँ पर मोबाइल नंबर है। ये जो मोबाइल नंबर है ये मैंने ऐसे ही दिया है, ये किसी का मोबाइल नंबर नहीं है, लेकिन आप जो है अपना सही लिखिए। आधार कार्ड में जो आपका पता है वहाँ से कॉपी कीजिए, ज़्यादा बढ़िया है। स्थायी पता आप सेम कॉपी कर लीजिए या फिर वर्तमान पता के समान या पूर्ववत कई भाषा शब्दों में लिख लेते हैं इसको। जाति अन्य पिछड़ा वर्ग, क्या आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी? हाँ। आपको निवासी प्रमाण पत्र यहाँ संलग्न करना है। अब दिव्यांग श्रेणी से हैं तो नहीं, भूतपूर्व सैनिक हैं तो नहीं। आगे वाहन चालक ड्राइविंग लाइसेंस, तो भाई हम किसमें डाल रहे हैं, भृत्य में, तो इसकी ज़रूरत ही नहीं है। अगला है मेन चीज़, ये देखिए शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित छाया प्रति यहाँ पर संलग्न करें। तो देखिए यहाँ पर पाँचवीं है, उसके बाद दसवीं है। देखिए मैंने ये पाँचवीं या दसवीं इसलिए डाला है, पाँचवीं में यदि आपका जो है जन्म तारीख दर्ज ना हो, ठीक है ना, वैसे रहता है, लेकिन फिर भी यदि ना हो तब के डेट में आप दसवीं का जो है आप मार्कशीट जो है यहाँ पर सबमिट करने की आवश्यकता है, नहीं तो ना ही है। देख लीजिए यहाँ पर कि जन्म दिनांक हेतु पाँचवीं आठवीं हाई स्कूल की दसवीं का अंक प्रमाण पत्र जो है अंकसूची प्रमाण पत्र, हायर सेकेंडरी स्कूल के अंकसूची, सक्षम अधिकारी की स्थायी जाति प्रमाण पत्र। तो मैंने क्या कहा कि जन्म दिनांक हेतु पाँचवीं आठवीं या हाई स्कूल कोई भी चल जाएगा। तो सीधी सी बात है, यदि पाँचवीं भाई हम भृत्य में डाल रहे हैं, पाँचवीं जो है उसका शैक्षिक योग्यता है, है ना, तो पाँचवीं से हमारा काम चल जा रहा है, ये शैक्षिक योग्यता और जन्म प्रमाण पत्र दोनों के लिए काम आ जाएगा। तो दसवीं के डालने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं होगी। यदि आपके पास नहीं है, आ, मतलब आपके जो अंक सूची में डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखा है, तब के डेट में आप दसवीं का सबमिट कीजिए। अगली बात, अगर आपके पास जो मार्कशीट है वो ग्रेडेशन वाली है तो वो अपने स्कूल चले जाइए, वहाँ से अपना जो ग्रेडेशन है ना उसको अंकों में परिवर्तित करा लीजिए, या जो वार्षिक परीक्षा मूल्यांकन जो रजिस्टर होता है उसमें अपने जो मार्कशीट है उसका एक फ़ोटो कॉपी कराइए और उसको जो है प्रधान पाठक से सत्यापित कीजिए। उसके बाद जो है आप इस फॉर्म को भरिए। और अगर आपके पास ये नहीं बन रहा है करते तो आप सीधा जो है इसमें पांचवी परीक्षा वाले जो है प्राप्तांक में अपना ग्रेड लिखिए और आगे बढ़िए। ठीक है, कंप्यूटर वगैरह हमको डालना नहीं है। जीत पंजीयन क्रमांक एवं दिनांक, तो ये दिनांक और क्रमांक जो है ये दोनों आपके रोजगार पंजीयन में दर्ज होता है। यहाँ पर देख लीजिए अनुभव जो है कैसे लिखेंगे, तो क्रमांक एक कार्यरत पद का नाम भृत्य है। और देखिए अब भृत्य के पद में है और भृत्य में ही डाल रहे हैं तभी आपको जो है अनुभव का लाभ मिलेगा। कार्यालय का नाम तहसील कार्यालय शिवनारायण, प्रति माह वेतन है सात हज़ार, कार्यालय अवधि से कब तो एक जनवरी दो हज़ार बीस से आज पर्यंत तक कार्यरत हैं। वैवाहिक स्थिति विवाहित हैं, यदि आप विवाहित हैं तो विवाह की तिथि लिखिए तो तेरह मई दो हज़ार इक्कीस, बच्चों की संख्या एक। आगे देख लीजिए, आवेदक द्वारा आवेदन है पाँचवीं की अंकसूची, आठवीं की अंकसूची, दसवीं की, बारहवीं स्थायी यदि लागू हो दिव्यांग उसे संबंधित दस्तावेज संलग्न करते हुए नीचे विवरण तो ठीक है ना। तो हम किसके लिए डाल रहे हैं, भृत्य के डाल रहे हैं। तो हमको कौन कौन सा चाहिए, हमको चाहिए पाँचवीं का प्रमाण पत्र, ठीक है। और यदि उसमें डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो हमको कौन सा चाहिए, दसवीं का चाहिए, स्थायी जाति प्रमाण पत्र चाहिए, निवासी प्रमाण पत्र चाहिए, रोजगार पंजीयन चाहिए और अनुभव प्रमाण पत्र, चूंकि हमने अनुभव डाला है। और उसके बाद एक आय प्रमाण पत्र भी चाहिए। याद रहे ना, यदि आप आय प्रमाण पत्र सबमिट नहीं करेंगे तो आपको जो है सामान्य गिन लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आ, कहीं पर स्पष्ट है, देखिए अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी को जाति प्रमाण पत्र के साथ गैर क्रीमी लेयर के अंतर्गत आने का प्रमाण पत्र हेतु ऐसा आय प्रमाण पत्र भी संलग्न करना होगा जो आवेदन किसी से पूर्ववर्ती तीन वर्ष के भीतर जारी किया होगा। तो कोई भी आप पुराना वाला डाल दीजिएगा, तीन वर्ष के अंदर हो, ठीक है ना, तो वो डाल दीजिएगा। और उसके बाद आप यहाँ साइन कर देंगे, फिर नीचे साइन, यहाँ पर पूर्ण पता। ये तो हो गया आवेदन भरने का। तो एक बार आप लोग देख लीजिएगा, कहीं पर निर्देश को ठीक से पढ़िएगा। मेरे भी इस आवेदन में कहीं पर कोई त्रुटि हो रहा होगा तो नीचे आप कमेंट कीजिए, और भरने के पहले एक बार आप जो है कमेंट सेक्शन को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि अगर कुछ करेक्शन करना होगा तो मैं कमेंट में आपको बता दूंगा। अब बात आ जाता है इसको कैसे पोस्ट करें। तो इसको पोस्ट करने का तरीका है, एक आपको लिफाफा बनाना है। लिफाफा आपको कैसे बनाना है ये मैं बता रहा हूँ। ये एक छोटा लिफाफा एक नग होना चाहिए जिसमें दस रुपये का टिकट लगा लिफाफा हो, याद लेना, पाँच पाँच रुपये का दो ठो। और इसमें आपका क्या होना चाहिए, पता लिखा होना चाहिए। इसको जो है आप जो आवेदन है, कहाँ है आवेदन, इसके साथ जो है संलग्न करेंगे। इसके साथ और क्या क्या संलग्न होगा तो देख सकते हैं, ये समस्त जो डॉक्यूमेंट है ना, ये सब संलग्न होगा और सब के सब क्या होगा, स्वप्रमाणित होगा। क्या होगा, स्वप्रमाणित होगा, ठीक है। तो ये सब क्या करेंगे आप, संलग्न करेंगे। उसके बाद इसको नत्थी कर देंगे और उसके बाद आपको ये जो बड़ा लिफाफा ये देखिए, इसमें आप भर देंगे, ठीक है। यहाँ पर अपना पता लिखेंगे और ऊपर लिखेंगे कार्यालय कलेक्टर वित्त शाखा जिला दक्षिण बस्तर dantewada, आवेदित पद का नाम भृत्य, जाति वर्ग अन्य पिछड़ा वर्ग द्वारा में अपना पता लिखेंगे, ठीक है। तो ये जो बड़ा लिफाफा है ना, उसमें ये छोटे लिफाफा है, उसके साथ ये जो समस्त डॉक्यूमेंट को भरेंगे और सबसे ऊपर में क्या होना चाहिए आपका, ये होना चाहिए, ये कहना चाहिए, ठीक है, आवेदन का प्रारूप। तो ये सब भर के आप जो है क्या करेंगे, स्पीड पोस्ट करेंगे या फिर रजिस्टर्ड डाक से भेज देंगे, ठीक है दोस्तों। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपको कुछ मदद हो रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। और वैसे भी मेरा जो है एक हज़ार सब्सक्राइबर अभी कंप्लीट ही नहीं हुआ है, तो प्लीज़ थोड़ी सी हेल्प कीजिए आप लोग। और मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, धन्यवाद।